नमस्कार साथियों, Drishti IAS के इनफोकस कार्यक्रम में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारतीय पार्लियामेंट में स्थापित Foucault pendulum की। Foucault pendulum क्या होता है, क्यों स्थापित किया गया है, ये क्या प्रतीकात्मक अर्थों में संदर्भित करता है तथा इसके वैज्ञानिक आधार क्या है और कैसे ये भारत के साइंटिफिक टेम्पर से जुड़ा हुआ है। नया विषय है, नई चीजें हैं, थोड़ा गहराई से समझने का प्रयास करेंगे। चर्चा के बिंदुओं में आज देखेंगे कि संदर्भ क्या है इसका। तो संदर्भ मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। संदर्भ के बाद हम देखेंगे कि ये है क्या दरअसल। Foucault pendulum जो है कहाँ से आता है, कब बनाया गया, क्यों बनाया गया, इसके क्या कारण थे, इसे किसने बनाया था, क्यों बनाया गया था, आदि इत्यादि। इसके बाद है कि संसद के लिए जो पेंडुलम बनाया गया वो कैसे बनाया गया, वो किसने बनाया, कहाँ से आता है और भारत में इसे स्थापित करने की वजहें क्या है। फिर भारतीय संसद की कुछ मुख्य विशेषताओं को देखेंगे। नया संसद भवन बना है, उसके अंदर कैसे तकनीकी विकास हुआ है, कैसे सुरक्षा बढ़ाई गई है, कैसे वैज्ञानिक आधार पर उसे बनाया गया है, उसकी वास्तुकला, उसमें भारतीय प्रतीक, भारतीय ट्रेडिशन, भारतीय कल्चर और जो तमाम तरह के भारतीय दर्शन हैं उनको कैसे प्रतिपादित किया गया है भारतीय संसद के द्वारा। और अंत में एक अभ्यास प्रश्न के द्वारा इस पूरी चर्चा को समेटने का प्रयास करेंगे। तो ये है हमारा हालिया संदर्भ कि Foucault pendulum क्या है जो नई पार्लियामेंट बिल्डिंग में लगाया गया है। ये इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित एक आर्टिकल है। तो है क्या ये, देखिए, नई संसद के अंदर जो Foucault pendulum स्थापित किया गया है उसे राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद कोलकाता द्वारा डिजाइन किया गया है। इसे फ्रांसीसी वैज्ञानिक लियोन फेकॉल्ट के द्वारा डिजाइन किया गया था। और क्यों डिजाइन किया गया था? क्योंकि पृथ्वी के घूर्णन को दर्शाने के लिए ये दुनिया में अपनी तरह का एक पहला प्रयोग था। आगे हम इसको चित्रों द्वारा समझेंगे कि काम क्या करता है और किस कार्य के लिए प्रयोग किया जाता है। लेकिन 1851 में दुनिया द्वारा ये पहला प्रयास था और खास करके लियोन फेकॉल्ट द्वारा, जिन्होंने इस सदी में नाइनटीन सेंचुरी में ये प्रूव किया कि धरती न सिर्फ सूर्य के चारों ओर चक्कर काटती है बल्कि अपने एक्सिस पर भी लगातार घूमती रहती है। तो अपने एक्सिस पर धरती के घूमने को प्रदर्शित करने के लिए Foucault pendulum बनाया गया था लियोन फेकॉल्ट के द्वारा। वही भारतीय पार्लियामेंट में अभी स्थापित किया गया है। क्यों किया गया है वो भी समझेंगे आगे। भारत में संसद में जो इसे स्थापित किया गया उसका उद्देश्य ये है कि ब्रह्मांड के साथ साथ भारत के विचार का एकीकरण, और ये दो अर्थों में एकीकरण है। पहला तो जो भारत का साइंटिफिक टेम्पर है, यानी कि जो वैज्ञानिक विवेक भारत का है उसको विकसित करना। देखिए, कई चीजें ना सिर्फ प्रतीक रूप में होती हैं, जैसे भारतीय संसद में जो भी चीजें हैं वो एक प्रतीकात्मक रूप में होती हैं। जैसे संसद का डिजाइन है, वहाँ क्या क्या ट्रेडिशन है, किस आकार पर बनाया गया है, कौन सी चीजें उसके अंदर स्थापित की गई हैं, वो क्या दर्शाता है। तो राष्ट्रीय एकीकरण का प्रयास किया गया है करने का। उसी प्रकार से जो ये Foucault pendulum है वो ब्रह्मांड के साथ, यानी कि जो वैज्ञानिक अर्थों में भारत प्रगति कर रहा है उसको प्रदर्शित करने के लिए, या भारत की जो आकांक्षाएं हैं विज्ञान के क्षेत्र में उनको प्रदर्शित करने के लिए और साइंटिफिक टेम्पर को बढ़ाने के लिए इसे यहां पर स्थापित किया गया है। इसका डिजाइन क्या है वो देखिए पहले एक बार। इसे डिजाइन इस प्रकार से किया गया है कि ये जैसे सीलिंग है, पार्लियामेंट की सीलिंग है, और ये मान लीजिए सभागार है पूरा, तो यहां पर एक पूरा स्पेस क्रिएट किया गया है, ठीक है, ये गोल स्पेस क्रिएट किया गया है और यहाँ छत से एक पेंडुलम टांगा गया है, ये रोप है और ये पेंडुलम है। ये 36 केजी का है, जो ये नीचे बॉब लगा हुआ है, जो बॉल लगा हुआ है वो 36 किलोग्राम का है, और जो इसकी ऊंचाई है, ये वाली जो ऊंचाई है वो लगभग 22 मीटर है। यानी कि आप समझिए कि एक बहुत बड़ा ये पेंडुलम है। अब आप इसको ऐसे समझें कि ये उसकी वायर है और यहाँ पर ये जो बॉल है ये 36 किलो की है और ये ऐसे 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 घूम सकता है और ऊपर ये टंगा हुआ है, लटका हुआ है दीवार के साथ, जो छत होती है वहां पर, और अब ये ऐसे ऐसे घूम सकता है, फ्रीली घूम सकता है। और इसके नीचे एक राउंड शेप एक आकृति है जो इसे घूमने के लिए स्पेस प्रदान करती है। आप इसे ऐसे समझिए। तो ये जो स्पेस है ये अपना एक पूरा चक्कर पूरा करने में करीब 50 घंटे का समय लेता है, ठीक है। और एग्जैक्टली कहें तो उनचास घंटे उनसठ मिनट और 18 सेकंड इतना ये समय लेता है। अब काम कैसे करता है देखिए, उसके लिए मैंने आपके लिए एक वीडियो भी यहां पर लगाया है। आप जब ये पीडीएफ डाउनलोड करेंगे हमारे टेलीग्राम लिंक से जो डिस्क्रिप्शन में दिया गया होगा, तो वहां पर ये पीडीएफ मिलेगी और ये वाला लिंक अगर आप खोल के देखेंगे तो यूट्यूब पर आपको एक स्पेसिफिक वीडियो मिल जाएगा। हम किन्हीं कारणों से आपको वीडियो तो नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन आप खुद अगर सर्च करके देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये काम कैसे करता है। एक पेंडुलम टंगा हुआ है ऊपर ऐसे ऐसे दीवार के साथ झूल रहा है। पेंडुलम कैसे काम करता है, पेंडुलम होता क्या है देखिए, जब हम किसी वस्तु को जो फ्री हैंगिंग वस्तु है उसको एक निश्चित सीमा तक ले जाकर के छोड़ते हैं तो वो वापस अपने स्थान पर आ जाती है। अब आपने देखा होगा ये वस्तु हम यहां से पीछे ले गए और ये वस्तु सिर्फ यहां तक नहीं आई बल्कि इसने कुछ दूरी आगे तक भी तय की। तो वो क्यों की? जो इसकी काइनेटिक एनर्जी है, जो इसकी गतिज ऊर्जा है, वो इसको आगे खींच करके ले गई, लेकिन इस बिंदु पर आकर के इसकी सारी गतिज ऊर्जा स्थैतिक ऊर्जा में बदल जाती है, जो इसको वापस अपने मूल बिंदु पर लेकर के आती है। यही प्रिंसिपल यहां काम करता है। ये जो पेंडुलम है ये फ्री हैंगिंग है, ऐसा नहीं है कि इसके पीछे फोर्सेस काम नहीं कर रही हैं। इसको फोर्स देने के लिए एक बैटरी का प्रयोग किया गया है जो इसको लगातार अपनी एक्सिस पर और राउंड शेप में घुमाता रहेगा। अब ये बताएगा क्या, इसका काम क्या है? जब ये पेंडुलम ऐसे लटक रहा होगा और ये जो नीचे इसका स्पेस है जहां पर ये घूमेगा, तो मान लीजिए कि आपने पेंडुलम को नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में ऐसे करके छोड़ा और ये ऐसे ऐसे घूम रहा है, ठीक है। कुछ देर बाद आप देखेंगे कि ये पेंडुलम धीरे धीरे, पहले तो ये ऐसे घूम रहा था, ठीक है, फिर इसने ऐसे गति शुरू कर दी, फिर इसने ऐसे गति शुरू कर दी, फिर इसने वापस उसी दिशा में करी और उनचास घंटे उनसठ मिनट और अट्ठारह सेकंड के बाद ये अपनी मूल डायरेक्शन में वापस आ जाएगा। ऐसा किस कारण की वजह से होता है? ऐसा होता है पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूर्णन और परिक्रमण के द्वारा, ठीक है, क्योंकि आप तो खड़े हैं, आप तो धरती के साथ घूम रहे हैं, आपको पता नहीं चल रहा है कि धरती घूम रही है, लेकिन जो ये पेंडुलम है जो कि एक फ्री अवस्था में है वो धरती के साथ घूम रहा है, लेकिन अपने आप में भी इसका स्वतंत्र अस्तित्व है क्योंकि ये घूम रहा है किसी बिंदु के सहारे और धरती से कनेक्टेड नहीं है। इसलिए जब धरती घूमती है तो वो उसको अलग-अलग दिशाओं में प्रक्षेपित करती है। आपने कोरियोलिस फोर्स का नाम सुना होगा, उसी के कारण जैसे हवाएं उत्तरी गोलार्ध में पूर्वी और दक्षिणी गोलार्ध में पश्चिमी दिशा में जैसे हवाएं प्रक्षेपित हो जाती हैं, उसी प्रकार से ये पेंडुलम भी अपनी दिशा में परिवर्तन कर लेता है और दिखाता है कि कैसे पृथ्वी का घूर्णन काम करता है, ठीक है। समय के साथ बदलाव कर दिया जाएगा और जैसे जैसे धरती घूमेगी आपको लगेगा कि पेंडुलम अपनी दिशा बदल रहा है। पहले नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में आपको दिखेगा, उसके बाद ईस्ट वेस्ट में दिखेगा और धीरे धीरे करते उनचास घंटे उनसठ मिनट और अट्ठारह सेकंड के बाद अपनी मूल अवस्था में एक बार फिर से वापस आ जाएगा। ऐसे ये पेंडुलम काम करता है। तो आप समझे कि पृथ्वी के घूर्णन को दिखाने के लिए जो साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट हमने पहली बार किया और जो सफल एक्सपेरिमेंट किया वो फेकॉल्ट ने किया था, लियोन फेकॉल्ट ने किया था, और उन्हीं के पेंडुलम के नाम, उन, इस पेंडुलम को उन्हीं के नाम के आधार पर नामकरण इसका कर दिया गया, ठीक है। तो जहां पर आपकी स्थिति होगी उस लिहाज से ये पेंडुलम घूमेगा। जैसे मान लीजिए आप उत्तरी गोलार्ध में हैं, ठीक है, आप उत्तरी गोलार्ध में हैं तो ये क्लॉकवाइज घूमेगा, ऐसे ऐसे घूमेगा, और अगर आप दक्षिणी गोलार्ध में हैं तो ये ऐसे घूमेगा पेंडुलम। उत्तरी गोलार्ध में क्लॉकवाइज, दक्षिणी गोलार्ध में एंटी क्लॉकवाइज ये घूमता है। और इसी घूर्णन से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या पृथ्वी पर कौन सी जगह पर है, उत्तरी में या दक्षिणी में, यह भी एक तरीका हो सकता है। और जब जब भूमध्य रेखा पर आएगा तो ये जो पेंडुलम है ये धुरी के लंबवत ही रोटेट करेगा, ठीक है, ये वापस कहीं नहीं जाएगा, ये अपनी जो धुरी है उसी पर रोटेट करता रहेगा और कभी भी अपना स्विंग नहीं बदलेगा। जैसे वो वीडियो जो मैंने आपको कहा वो अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये जो पेंडुलम है, जैसे ये पेंडुलम है ये लटका हुआ है और यहाँ पेंडुलम है, ये ऐसे ऐसे गति कर रहा है, साथ साथ ऐसे भी कर रहा है, ये राउंड भी कर रहा है और ऐसे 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 भी गति कर रहा है, राउंड प्लस अपने एक्सिस पर दोनों तरीके से गति कर रहा है। तो जब आप इक्वेटर पर होंगे वहां पर ये कोई गति नहीं करेगा। कारण क्योंकि आप इक्वेटर के लंबवत हैं और जो स्विंग का अभिविन्यास है वो बदलेगा नहीं, अपने मूल पथ से विचलन नहीं दिखाएगा। और एक बात और देखिए, जब मान लीजिए अगर भारत में भी आप इसका एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, हमारी पार्लियामेंट में भी, तब भी ये पेंडुलम जो है इसके जो व्यास होंगे, जो लंबवत होंगे, वहां पर ये स्ट्रेट लाइन में ही ट्रेवल करता है। बाकी सारे पॉइंट्स पर ये ऐसे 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 और इस प्रकार की गति ये दिखाएगा। ठीक है, आप वो वीडियो जरूर देखें, आपको और ज्यादा क्लैरिटी आएगी, या हो सके तो पार्लियामेंट हाउस को विजिट कर लें, तब आप इसको अच्छे से और अच्छे से समझ पाएंगे। सिर्फ इमेजेस में आपको समझना शायद थोड़ा सा मुश्किल हो रहा होगा, लेकिन फिर भी अगर समझना चाहें तो ये जो पेंडुलम है ना, ये ऊपर छत है, ये रस्सी है और ये बड़ा सा पेंडुलम है। अब ये क्या करेगा, अब ये पेंडुलम ऐसे ऐसे भी घूमेगा, ऐसे ऐसे, ठीक है, और यहां से ऐसे इस दूरी पर थोड़ी देर ऐसे घूम रहा है, फिर ऐसे बदल जाएगा, फिर ऐसे बदल जाएगा, फिर ऐसे बदल जाएगा, और जब पूरा बदल चुका होगा तब ये वापस यहां से यहां आएगा, फिर ये यहां आएगा और फिर अपनी पचास घंटे लगभग के करीब आकर के ये अपनी मूल स्थिति में आ जाएगा। तो ये घूमता रहेगा पेंडुलम, ये इसका कार्य है और ये दिखाएगा कि पृथ्वी कैसे अपनी जगह पर घूर्णन करती है। भारतीय पार्लियामेंट में इसको लगाने के दो तीन कारण हैं और सबसे पहला जो बड़ा कारण है वो है अनुच्छेद इक्यावन ए। उस वक्त के जो भारतीय प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनका ये मानना था कि भारत में साइंटिफिक टेम्पर का विकास होना चाहिए। ठीक है, मानवता के विकास के लिए हमें एक रिसर्च माइंडसेट रखना चाहिए और साइंटिफिक टेम्पर पर काम करना चाहिए। हमें हर प्रश्न को पूछना चाहिए, हर वस्तु जो हमें समझ नहीं आती है, हर सिद्धांत जो हमें समझ नहीं आता है उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह लगाने चाहिए, जिससे हर व्यक्ति में एक वैज्ञानिक स्वभाव का विकास होगा, साइंटिफिक टेम्पर का विकास होगा। और उसी बात को, संविधान की इसी अनुच्छेद को मूर्त रूप देने के लिए ये पेंडुलम स्थापित किया गया है, ताकि जब भी आप उसे देखें तो एक जिज्ञासा आपके मन में उत्पन्न हो कि ये क्या है। और ऐसा हर जिज्ञासु व्यक्ति भारत के विकास में सहायक होगा, ऐसा मानना है हमारे संविधान वेत्ताओं का। इसके अलावा कुछ मूल बातें जो भारतीय संसद से रिलेटेड हो सकती हैं, जो आप समझ सकते हैं या स्टैटिक पोर्शन के अंतर्गत या आपकी करंट अफेयर्स की नॉलेज के लिए देख सकते हैं। तो जो नई संसद बनी है उसमें सिटिंग देख सकते हैं कितनी है, ठीक है, करीब 888 पीपल की सिटिंग है वहां पर। उसमें फिर सुरक्षा कारण है, सुरक्षा कारणों से और ज्यादा चाक चौबंद किया गया है। फिर तकनीक है, फिर उसका डिजाइन है, डिजाइन कैसा किया गया है, त्रिकोण आकार का किया गया है। क्यों? क्योंकि जो भूखंड है वहां पर वो त्रिकोण ही है और जो नई पार्लियामेंट है वो पुरानी पार्लियामेंट के एक पूरक के तौर पर कार्य करती है, इसीलिए उसको त्रिकोण रूप में बनाया गया है। प्लस जो भारतीय वास्तुशास्त्र है उसका ध्यान रखा गया है, वहां पर अंदर मोर की आकृति की इंटीरियर डिजाइनिंग की गई है। साथ ही जो बड़ और जो वट वृक्ष जिसे कहा जाता है उनकी स्थापना भारतीय पार्लियामेंट में की गई। तो एक पूरी भारतीय ट्रेडिशन को, पूरे भारतीय मानवता को, भारत के इतिहास को, भारत के रीति रिवाजों को, उसकी संस्कृति को आत्मसात करने के लिए और सभी धर्मों के प्रतीकों के साथ भारतीय पार्लियामेंट को बनाया गया है, उसका उद्घाटन किया गया है और एक भारत समग्रता में आप इंडियन पार्लियामेंट में देख सकते हैं। ये था हमारा आज का डिस्कशन। मैं उम्मीद करता हूं आपको Foucault pendulum पर थोड़ी सी और ज़्यादा क्लैरिटी आई होगी। इससे संबंधित एक प्रश्न देख लेते हैं। सीधा सीधा प्रश्न हम नहीं ले सकते हैं इसमें, लेकिन हाँ 2014 का एक प्रश्न है, दक्षिण पूर्व एशिया में दक्षिण से उत्तर की ओर जाने पर नीचे दिए गए शहरों का सही स्थिति क्रम क्या होगा। तो इस प्रकार के प्रश्न आपको आप जोड़ करके ऐसे देख सकते हैं कि मान लीजिए लेट्स अज्यूम कि आप Foucault pendulum को उत्तरी गोलार्ध में किसी शहर में प्रयोग कर रहे हैं तो वो किस दिशा में घूमेगा, प्लस अगर दक्षिणी गोलार्ध में है तो किस दिशा में घूमेगा, फिर उनकी स्थिति आपसे पूछी जा सकती है। किसी भी प्रकार से कोई भी प्रश्न बनाया जा सकता है, तो इसके लिए तैयार आपको रहना है। तो बैंकॉक, हनोई, जकार्ता, सिंगापुर है और ये उनके क्रम दिए गए हैं कूट में, चार दो एक तीन, तीन दो चार एक, तीन चार एक दो या चार तीन दो एक। इसमें से आपको सही उत्तर बताना है। आज के सेशन को यहीं समाप्त करेंगे। जुड़ने के लिए, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा इसकी प्रतिक्रिया हमें अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। इसके अलावा अगर आप इस कार्यक्रम का पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम लिंक से ज़रूर डाउनलोड कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।